स्क्रीन पे एक मैप देख रहे हैं आप। यहाँ पर इस मैप में ये बताया जा रहा है कि दुनिया के 20 देश रिसेशन में जा रहे हैं और जहाँ दुनिया में ये स्थिति है तो वहीं दूसरी तरफ भारत में इसके उलट भारत चाइना को अब बाहर कर रहा है। किस चीज में? तो आपको बता दूं, भारत चाइना को बाहर कर रहा है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर एसोसिएशन के मामले में। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। क्या है इसका मतलब? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। 2024 की शुरुआत हो चुकी है, एक महीना निकल भी चुका है और इसके बाद बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये सोच रहे हैं कि रिसेशन आने का खतरा टल गया है, आर्थिक मंदी आने का खतरा टल गया है, तो ऐसा नहीं है। आर्थिक मंदी अभी 20 देशों को घेर सकती है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं आप और इस आर्टिकल में क्या कहा जा रहा है कि 20 ऐसे देश हैं जो यूके और जापान के साथ घुस रहे हैं रिसेशन में। यहाँ रिस्क है इनके ऊपर रिसेशन का, यानी कि आर्थिक मंदी का। सितंबर से लेकर दिसंबर क्वार्टर 2023 में हमें दो इकोनॉमी मिली, जापान और यूके, जिनके अंदर आर्थिक मंदी है, ये बात कही गई। लेकिन 18 देश हैं जो इस वक्त उसी के शिकार होते जा रहे हैं। स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें जो रेड मार्क लगे हुए देश हैं वो वो देश हैं जो पहले से ही रिसेशन में हैं। जैसे कि फिनलैंड पहले से रिसेशन में है, यूके पहले से रिसेशन में है, जापान पहले से रिसेशन में है, पर आयरलैंड ये भी पहले से रिसेशन में है। करीब चार देशों को कहा जा रहा है कि चार देश पहले से ही रिसेशन में है। और क्वार्टर फोर में जो रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, सामने आने पर पता चलेगा कि कनाडा भी आर्थिक मंदी में है, साउथ अफ्रीका भी आर्थिक मंदी में है, न्यूजीलैंड भी आर्थिक मंदी में है। वहीं ये जो पीले रंग से रंगे हुए देश हैं, जिनमें आता है लग्जमबर्ग, रोमानिया, थाईलैंड, कोलंबिया, ये वो देश हैं जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये जा सकते हैं रिसेशन में। खैर, अब यहाँ देखने को मिल रहा है कि बड़ी संख्या में देश यहाँ पर मंदी के शिकार होने की तरफ बढ़ रहे हैं। कारण क्या है तो आपको बता दें, सबसे पहला कारण तो ये है कि 2020 से लेकर 2023 ये खतरे की घंटी रही दुनिया के लिए। और यहाँ पर जियोपॉलिटिक्स।
पॉलिटिकल रिस्क और कॉन्फ्लिक्ट और भी ज़्यादा बढ़े। ये जो ग्राफ देख रहे हैं, ये ग्राफ बड़े ही अच्छे तरीके से इस बात को बता रहा है कि किस तरीके से यहाँ पर यूक्रेन के युद्ध ने शुरुआत की और यूक्रेन के युद्ध के बाद मिडिल ईस्ट में जो अभी चल रहा है, यानी कि गाजा और हमास की लड़ाई, वो भी एक बड़ा कारण बनी और उसके बाद अमेरिका का बगदाद के ऊपर एयर स्ट्राइक, ये भी एक बड़ा कारण बना। तो 2020 से लेकर 2023 तक में सबसे प्रमुख कारण तो हम यहाँ पर देख रहे हैं जो इस वक्त लेटेस्ट कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं यहाँ पर। और कारण एक नहीं है, कारण बहुत है। चाइना का इकोनॉमिक स्लो डाउन, इसने भी असर किया। अब चाइना से सेमीकंडक्टर दूसरे देशों तक पहुंचेंगे तो दूसरे देश बनाएंगे सामानों को, सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल करेंगे, जिन्होंने डिपेंडेंसी बना रखी थी, सप्लाई चेन ने उन देशों को भी डुबोया। और आपको बता दें, इन सारी चीजों के बाद ना अब दुनिया भर के देश अपने आप पर निर्भर होना चाहते हैं। क्यों होना चाहते हैं? क्योंकि इन सारी बातों को वो समझ चुके हैं। इसके अलावे और भी कारण रहे, नेचुरल डिजास्टर्स, प्राकृतिक आपदाएं भी एक रही। स्क्रीन पर आप देख सकते हो डिटेल किस तरीके से प्राकृतिक आपदाओं ने भी यहाँ अपना रोल अदा किया है। तो जियोपॉलिटिकल तरीके पे हो या फिर क्लाइमेट की वजह से हो, हर तरह से इकोनॉमी कुछ न कुछ इन सालों में प्रभावित हुई है और इसका असर देखने को अब मिलने लगा है कि कई सारे देश यहाँ पर रिसेशन का शिकार हो रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जहाँ दुनिया रिसेशन का शिकार हो रही है तो इस मैप में आपने देखा भारत रिसेशन का शिकार नहीं हो रहा है। उल्टा भारत क्या कर रहा है, भारत चाइना को पछाड़ रहा है। किस मामले में चाइना को पछाड़ रहा है भारत? तो भारत पछाड़ रहा है चाइना को डब्ल्यूटीसीए के मामले में। क्या है ये डब्ल्यूटीसीए? तो आपको बता दें वर्ल्ड ट्रेड सेंटर एसोसिएशन। अब इसके तहत क्या होता है, वर्ल्ड ट्रेड का एक लाइसेंस मिल जाता है किसी भी देश को, अपने देश में इस संस्था को बुला सकते हैं, इसकी बिल्डिंग तैयार कर सकते हैं, यहाँ पर ट्रेड की एक्टिविटी को कर सकते हैं। ये आपको एक हक देता है। अब इससे क्या होता है, अगर आपने सेंटर ले लिया है और सेंटर लेने के बाद आप अपने देश में इसकी बिल्डिंग बनाकर इस तरीके से एसोसिएशन चला रहे हो तो उसका फायदा क्या मिलेगा? तो आपको बता दें उसका फायदा मिलता है, आप व्यापार व्यवसाय को बहुत तेजी से बढ़ा सकते हो। दुनिया भर में डब्ल्यूटीसीए की 323 से ज़्यादा प्रॉपर्टीज है, नब-, नब्बे देशों में है और कहा जाता है कि 15,000 से ज़्यादा डब्ल्यूटीसी प्रोफेशनल्स यहाँ पर काम करते हैं। दुनिया भर के व्यापार को बढ़ाने के लिए इसका गठन किया गया था और फिर इसकी लाइसेंस दी जाने लगी थी। आपको बता दें, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक लिस्ट दी गई है और इस लिस्ट में डिटेल दिया गया है कि कहाँ कहाँ कितने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर हैं। अफगानिस्तान में एक है, अल्जीरिया में एक है, ब्राज़ील में आप देख सकते हैं, ब्राज़ील के अलग अलग शहरों में एक अंडर कंस्ट्रक्शन भी है और कई सारे शहरों में इनका सेंटर है। वहीं कनाडा में भी सारी जगहों पर सेंटर है। चाइना में भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ चाइना में बहुत सारे सेंटर आपको मिलेंगे। पर आपको बता दें, चाइना के लगभग हर महत्वपूर्ण शहर में इन्होंने अपना एक डब्ल्यूटीसीए का सेंटर बना रखा है। इक्वाडोर में दो है। इसी तरीके से फ्रांस में भी इनकी ठीक ठाक संख्या है, जर्मनी में भी ठीक ठाक संख्या है, पर टॉप में आ रहा था चाइना। अब देखिए आप यहाँ पर भारत ने यहाँ पर बड़ी तेजी से विस्तार करना शुरू कर दिया है। कुछ फंक्शनल है, कुछ अपकमिंग प्रपोजल है, कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन है, फंक्शनल है। ये सारे जो आप देख रहे हैं, इन सारों में डब्ल्यू वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बनाने की बात कही जा रही है। रांची में, सूरत में, पटना में, ये इतनी जगहों पर क्यों कोशिश किया जा रहा है ताकि दुनिया भर का व्यापार हो सके। स्क्रीन पर जब ये आर्टिकल आपने देखा होगा, समझ में नहीं आया होगा कि इसमें बात क्या की जा रही है। यहाँ पाकिस्तान में देख सकते हैं, पाकिस्तान में कितनी संख्या है, मात्र तीन है, एक इस्लामाबाद में है, एक लाहौर में है और तीसरा कराची में है। भारत इसकी संख्या ज्यादा से ज्यादा बढ़ा रहा है और जल्द ही भारत इसकी संख्या को क्रॉस करके चाइना को पछाड़ देगा। ये बढ़ती हुई भारत की शक्ति को बता रहा है, भारत के बढ़ते हुए व्यापार को बता रहा है और इसी का एक नज़ारा देखने को मिला। और ये नज़ारा स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं। अब इस्टोनिया के भी फॉरेन मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि यूरोपीय यूनियन और भारत को मिलकर साथ काम करना चाहिए, क्योंकि ये भी देख रहे हैं अब दुनिया में भारत का रुतबा बढ़ता जा रहा है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।